ठेस्टी खट्टी चटपटी सांबर अगर आपको मिल जाये, तो सौसी निन खान आम प्रक्ट 17 इने का मज़ा, कई गुनाब बढ़ जाता है। तो घर में बहुत आसानी के साथ कैसे बना सकते हैं बिलकुल यह सांबर दोसे के सांबर अपना सकते हैं मैंने भी इस साभर को पेर किया है यहां पर उरत दाल चावल की इडली के साथ जो की बहुत ही सौफ बनी है बहुत ही जालीदार है इसकी रेसेपी बहुत जल्द में आपके साथ शेयर करूँगी और आज मैं इसको इंजॉय कर रही हूँ साभर के साथ साथ ही मैंने इंजॉय तो बढ़िया सांबर बनाने के लिए हम लेंगे कुकर जी हाँ फ्रेंग्स कुकर में बनाएंगे जटपट से बनेगी टेस्टी बनेगी यहाँ पर आधा कप के करीब हमने ली है तूर की दाल यानि कि अरहर की दाल हमें लेना है इसको अच्छे से दो से तीन बार धोकर हम सब्सीस में डाल सकते हैं मैंने यहां पर बैगन लिया है लगबक सो ग्राम के करीब छिलकी औभन के लुड़कार यहां पर कद्दू लिया है, 100 ग्राम के कद्दू है, उसको भी मैंने छिलका हटा कर लिया है, एक गाजर लीती उसको भी छी लिया और इस तरह से गोल-गोल काट लिया, आप चाहें तो छोटा-चोटा भी काट सकते हैं, एक प्यास को भी बारिक काट कर डाल दिया, प्यास ड कि एक तरह से घाली को बार इसको अच्छी से कर लें कि अब यहां, उसके बार कुकर के लिगा अट नवर टूड़ जा लिए, तो अब कहाले से लिए तो पानी अब लगार को जालिया अब दूट बड़ा दूए तो लगबक 2 ग्लास के कानी पानी मेने अग अट डाल दिया इसके साथ ही हम इसमें एक चम्मच के करीब एट करेंगे कश्मीरी रेट चिली पाउडर यानि की कश्मीरी मिर्च पाउडर मैंने डाला है इससे हमारी सामर का कलर बहुत ही बढ़िया एकदम ब्राइट रैड आएगा तो जिससे मार्ट में अप खाते हैं तो आप यह सोचते हैं कि यह लाल-लाल कैसे हो गई तो बिलकोल यही इसी ट्रικ से बनाई जाती है और कश्मीरी मिर्च दाली जाती है उसमें बहुत जादा तीखी भी बन लाल-लाल बनती है तो मीडियम हाई फ्लेम पर तीन से चार सीटी लेली मैंने, कोकर ठंडा हो गया, कोकर को खोल दिया अब देखिए, यहाँ पर हमारी सबजियां भी बॉयल हो चुकी है, दाल भी बॉयल हो चुकी है, तो दोनों चीजों को हमने एक साथ बॉयल कर लिया तो अब इसमें हम यहाँ पर टैमरिंट पल्प डालेंगे, तो हमने यहाँ पर दो नीबू की साइस की इमली को लिया, उसको अच्छे से धोकर हमने लगबग आदे घंटे के लिए पानी में, गरम पानी में भी हो दिया, उसका हमने अच्छे से पल्प निकाला, यानि की गू आप जाकर ज़रू देखें, आपको बेहत पसंद आएगी, अच्छे से मसाले को भी मिक्स कर दीजे, अब आईए इसके लिए तर्का बना कर त्यार कर लेते हैं, तो आप ले लीजे एक कढ़ाई और उसमें डाले दो से तीन चम्मच तेल, तेल को अच्छे से गरम करके एक चम्मच राई डाल दे, अच्छे से चटकने दीजे, इसके बाद में हम इसमें आट करेंगे, दो पिंच के करीब हींग, तो हींग से बहुत बढ़िया खुश्बू आएगी, साथ ही हम इसमें आट करेंगे, दो से तीन लाल मिर्चे, सूखी लाल मिर्च ले लीजे, हातों मार्केट में मिलेगी साथ इंगन फ्लेवर साते हैं, एक प्यास को बारी काटकर डाल दिया है मैंने, और अच्छे से मिक्स कर लेंगे, तो इसको थोड़ा से बूल लेंगे, जब तक हमारी प्यास लाइट ब्राउन नी हो जाती, आप चाहें तो इसमें हरी मिर्च का अब हमने जो साबर को बॉल करके रखा था वो हम इसमें फटा फट से डाल देते हैं, फ्लेब को मिडियम हाइ रखेंगे, तो सारी प्लेम पर साबर को अच्छे से बॉल होने देना है, ओबालना है जैसे जैसे हमारी साबर बॉ जब आप इसको इतना पकाएंगे मीडियम हाई फ्लेम पर तभी जाकर हमारी सांबर बढ़िया बनेगी उसमें वो खटास आएगी रंगत आएगी जो आपको बिलकुल मार्केट में बिलती है इसको बॉल करना बहुत इंपोर्टेंट है तो देखिए अच्छे से मिक्स करते अगर आपको सब्जियों की चंक्स पसंद नहीं है तो आप इसको थोड़ा सा पुटैटो मैशर से इस तरह से मैश भी कर सकते हैं तो इस तरह से क्या होगा जो सब्जियां है वो थोड़ी सी यूनिफॉर्म हो जाएंगी चोटे-चोटे पीसिज में तूट जाएंगी तो अब आप देख सकते हैं सब्जियां सारी की सारी बारीक हो चुकी है और हमारी बहुत ही बढ़िया सांबर बन रही है इसको हम बहुत अच्छे से बॉइल करेंगे जब तक हमारी जो सांबर है थ्री-फोर्थ क्वाल्टेटी में रिडियूस नहीं हो जाती तो आप को अच्छे से एक जाले एक चम्मच में डालोंगी काला नमाग जी हाफ फरेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट है इसी से बहुत अच्छे एक टेस्ट रह गा बहुत अच्छा कलर भी आएगा और बहुत अच्छा एक पंच मिलेगा एक किक मिलेगी हमारी सांबर को और जो सांबर को बड़िया से बॉयल होने दीजिए तो टोटल इसको 20 मिनिट करीब हमें बॉयल करना है तो इस बात का आपको ध्यान देना है तो देखिए एक बाद टेस्ट करके आप देख सकते हैं यानि कि सफेद नमक और काला नमक दोनों को कॉम्बिनेशन में आट कीजिए तो स बड़ को देख सकते हैं एक बातों अर काएल लोग सर इसमें थोड़ा सा बात टालते हैं अगर पहले डालेज और उसके बात जूड़ करें यानि कि जबात नमक डाला था उसी पोइन पर आप इसमें थोड़ा सा गुग बीडा्या बीडालत तो अगर जाल सकते हैं एक छोटा तुकड़ा गुड़का डाल दीजे और बस इसके बाद में बॉइल होनी दीजे तो सांभर हमारी बनकर बिल्कुल तयार है कुकर में आमने इसको बनाया है तो अब आप देखिए सांभर का कितना बढ़ी आया है बिल्कुल मार्केट जैसा आया है आप मेरे Lena पर देख लीजिए कोकुनट की चट्नी अगर आपको चाहिए तो उसकी रेसिपी भी आपको मेरे चेनल पर मिल जाएगी तो फिलाल तो इंजॉय कीजे मेरी या रेसिपी कैसी लगी रेसे फी लिखकर ज़रूर बताएं बनाने के बाद में फीडबेक ज़रूर शेयर करें